नमस्कार किसन भाईयों तो आज हम देखने वाले है VST का 927 यह मॉडल जो है 4-wheel drive में और यह सबसे आसा तक्निक वाला यह ट्रक्टर है तो इस ट्रक्टर की पूरी जानकरी आज हम इस वीडियो में लेने वाले हैं क्योंकि यह ट्रक्टर काफी बहतरिन होने वाला है और यह वीडियो भी बहतरिन होने वाला है तो वीडियो को अंतर देखते रहिए और हाँ कोई भी जानकरी बिल्कुल भी मिस ना करें क्योंकि काफी सारे फिचर्स रिस्ट्रक्टर में दिये हैं तो चलिए शुरू करते हैं सबी किसान भाईयों का ट्रक्टर कारवा हमारे यूट्यूब चानल में स्वागत है तो किसान भाईयों आज हम देखने वाले हैं VSD का 4WD वाला मोडल जो है 27 तो ये ट्रक्टर काफी फाइदे मन्द होगा किसान भाईयों के लिए वो कैसे वो हम आगे जानने ही वाले हैं ले यह शुरू करते हैं, तो पहले बात कर लेते हैं इस ट्राक्टर के फ़रंट लुक की, तो जब भी आप इस ट्राक्टर को देखेंगे, तो आपको सोली से हमार इंट्राक्टर की याद तो जरूर आएगी, क्योंकि इसका लुक काफी अलग दिया है और काफी अट्रक्टीव यह लुक है जो किसानों के दिल को बाता है. बात कि जाए इस repair के power steering की तो इसमें आपको single acting power steering देखने को मिलती है और dry type का air filter भी इस ठrector में दिया है. अगर बात कि जाए इसके look की तो इसका look काफी गाफी massive और काफी bolt type look दिया है जिसकी वज़े से ये ट्राक्टर छोटा होने के बाउजुद भी काफी बड़ा दिखता है इंजन की बात की जाए तो इस ट्राक्टर में 306 सीशी का इंजन मिल जाता है जो कि 24 edge p में है और 4 syilindr में ये ट्राक्टर हमें देखने को मिलता है rated rpm भी बात किज़ाए तो इस ट्रेक्टर में 2700 का rated rpm दिया हुआ है clutch की बात करें तो इस ट्रेक्टर में single audio और clutch दोनों दिये हैं steering में इस ट्रेक्टर में manual भी option available है और power steering भी single acting power steering दी हुई है brake की बात किज़ाए तो oily nurse brake इस ट्रेक्टर में दिये हैं और 18 liter का बड़ा fuel tank दिया हुआ है दोस्तों अगर बात किज़ाए इस ट्रेक्टर के transmission की तो इस ट्रेक्टर में हमें 6 forward और 2 reverse gear देखने को मिल जाते हैं वही अगर gear की बात किज़ाए तो इस ट्रेक्टर में sliding mesh gearbox देखने को मिलता है digital instrument cluster की बात किज़ाए तो इस ट्रेक्टर में हमें नया और advanced feature वाला digital instrument cluster देखने को मिलता है जिसमें हम सारी चीज़े track कर सकते हैं देख सकते हैं जैसे कि fuel कितना बचा है उसके बाद इस ट्रेक्टर का temperature क्या है इसका battery status क्या है इसका heating stage क्या है उसके साथ इस ट्रेक्टर में rpm कितना चल रहा है और hover कैसे चल रहे है कितना shifting हुआ है यह सब इस cluster में देखने को मिल जाता है setting capacity या seat की बात की जाए तो इस ट्रेक्टर में काफी comfortable और adjustable seat में देखने को मिलता है बात करें इस ट्रेक्टर के PTO की तो इस ट्रेक्टर में हमें दो type के PTO देखने को मिलते हैं जिसमें आर्पियम मिलता है 549 और 510 का PTO आरपियम में स्ट्रक्टर में हमें देखने को मिल जाता है बात करेए इस ट्रक्टर के डाइमेंशन की तो इस ट्रक्टर में 184 kg इस ट्रक्टर का वेट है और 1420 mm का इसका गिल पैस है और लेंक की बात की जाए तो 2450 mm और इस ट्रक्टर की width है 1050 mm, ground clearance इस ट्रक्टर में सबसे ज़्यादा है, 305 mm का इस ट्रक्टर में ground clearance दिया हुआ है, बात की जाए lifting capacity की तो इस ट्रक्टर में 750 kg की lifting capacity दी होई है, अगर वही बात की जाए hydrodig की, तो इस ट्रक्टर में auto dip और dip control इस ट्रक्टर में दिये होई हैं, तो अगे वाला टायर हमें मिल जाता है 6-12 का, वही पीछे वाला टायर हमें मिल जाता है 8-3-20 का, और अगर बात की जाए इस ट्रेक्टर के वारंटी की, तो इस ट्रेक्टर में हमें 2000 घंटे या 2 साल की वारंटी मिल जाती है, किसान भाइयो उमीद करता हूँ ये ट्रक्टर आपको काफी अच्छा लगा होगा 4WD में कम HP में ये सबसे अच्छा और सबसे सस्ता ट्रक्टर है किसान भाइयो के लिए और इस ट्रक्टर के डीजल खपद भी काफी कम है तो किसान भाइयो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और इस ट्रक्टर को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो अपने नजदी की VST डीलर्शिप पर विजिट कर सकते हैं अधिक जानकरे के लिए या फाइनस की जानकरे के लिए लो तो कि दिए धन्यवाद उन्यवाद